हेलो दोस्तों, आज हम आपको कर्म या धर्म में क्या अंतर है और दोनों में क्या फर्क है, उससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए जानते हैं आपके जीवन को कौन बदलता है, कर्म या धर्म। दोस्तों, हर मनुष्य के लिए कर्म और धर्म दोनों ही जरूरी बताए गए हैं, क्योंकि कर्मों से इंसान की अस्तित्व का पता चलता है और धर्म से यह पता चलता है कि वह इंसान अपने ईश्वर के प्रति कितना समर्पित है। ऐसे में कुछ लोगों को यह समझ नहीं आता कि हमारे जीवन को धर्म बदलता है या कम। आपके मन में भी यह प्रश्न कई बार आया होगा, और क्या आपको इसका उत्तर मिला? दोस्तों, दरअसल धर्म आपकी जिंदगी में आपको यह बताता है कि आपका कौन सा कम सही है और कौन सा गलत। इतना ही नहीं, धर्म की मदद से आप यह भी पता कर सकते हैं कि आपके कौन से कम का कैसा परिणाम होगा। सरल शब्दों में कहे तो धर्म को जानने के पश्चात ही मनुष्य अपने सही कर्म का पता लगा सकता है, यानी कि कर्म और धर्म का सही कॉम्बिनेशन ही आपके जीवन में बदलाव लाता है। धर्म जो है जिस पर एक समुदाय के लोग विश्वास करते हैं और उसे मानते हैं, वही आप जो भी अच्छे एवं बुरे कर्म करते हैं वह कर्म की श्रेणी में आते हैं। कर्म और धर्म को और बेहतर तरीके से समझने के लिए आपको सबसे पहले इनके बीच के अंतर को जानना होगा। कर्म दो तरह के बताए गए हैं। एक वह जिसमें व्यक्ति अपना स्वार्थ यानी कि अपना फायदा देखता है और तब उसे करता है। दूसरा कर्म वह है जो निस्वार्थ भाव से दूसरों की भलाई के लिए किया जाता है। और इन दोनों के दो फल होते हैं, एक पाप और दूसरा पुण्य। पाप से दुख मिलता है और पुण्य से सुख मिलता है। इसलिए धर्म हमेशा आपको पुण्य कर्म की राह पर चलने को कहता है। भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि निष्काम कर्म की अपेक्षा से साकाम कर्म बहुत छोटे होते हैं। इसलिए व्यक्ति को फल की चिंता की बिना सिर्फ अपने कर्म पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि कर्म किए बिना इस संसार में कोई नहीं रह सकता। और हमारी प्रकृति किसी न किसी बहाने से यहां रहने वाले हर प्राणी से काम करवा ही लेती है। दोस्तों, आपको बता दें कि धर्म शब्द की उत्पत्ति संस्कृत शब्द दृश्य हुई है, जिसका अर्थ होता है धारण करना। धर्म हम मनुष्य के लिए बनाया गया है, न कि ईश्वर के लिए, और धर्म कभी अकेला नहीं रहता। इस जो भी मनुष्य धारण करता है उसे संयम, त्याग, विवेक, शीतलता और प्रेम भी प्राप्त होता है। धर्म की मदद से आप इस दुनिया रूपी सागर को पार कर सकते। माना जाता है कि धर्म इतना शक्तिशाली होता है कि वह समझ में कल है पैदा नहीं होने देता, क्योंकि वह समझ में एकता बनाकर रखना है। दोस्तों, यहां धर्म का अर्थ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई से नहीं है, बल्कि यहां धर्म का अर्थ उसे शक्ति से है जो आपको अच्छे कर्म करने के लिए हमेशा प्रेरित करती है। इसलिए हमें धर्म और कर्म दोनों को अच्छे से समझकर फिर कोई निर्णय लेना चाहिए, क्योंकि गलत कर्म व्यक्ति के भविष्य को बर्बाद कर देता है। इसीलिए हमारा सबसे पहले और जरूरी है कि हम अपने अंदर की कमियों को ढूंढने और उसे दूर करें।
कम यही
यहाँ कर्म का आपके भाग्य से कोई लेना देना नहीं होता है, क्योंकि हम जैसे कर्म करते हैं वैसा ही फल हमें प्राप्त होता है। आसान शब्दों में कहे तो जैसा करेंगे वैसा भरेंगे। और वैसे भी यह तो आप सभी जानते हैं कि आपके कर्म पलट करके आपके पास वापस जरूर आते हैं। वही भगवान श्री कृष्णा भी यही कहते हैं कि मनुष्य का अधिकार सिर्फ उसके कर्मों पर है, ना कि उसके फल पर। इसलिए उसे बिना कर्मों के फल के बारे में सोच अपने काम करने चाहिए, क्योंकि मनुष्य के सारे कर्मों के साक्षी भगवान खुद होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि आप इंसान से छुपाकर काम तो कर सकते हैं, लेकिन भगवान से नहीं, क्योंकि भगवान हर जगह मौजूद होते हैं। दोस्तों, कहते हैं इस संसार में कुल चौरासी लाख योनियों हैं, जिसमें से मनुष्य का जन्म हमें केवल एक बार मिलता है और इसी योनि में किए गए कर्मों के आधार पर ही हमारी अगली यानी तय की जाती है। इसलिए कहा गया है कि मनुष्य योनि में जितने हो सके उतने अच्छे कर्म करने चाहिए, क्योंकि हमारे पास सिर्फ इसी योनि में यह क्षमता होती है कि हम यह समझ सके कि कौन सा कम सही है और कौन सा गलत। इसलिए ऐसा कोई भी कम न करें जिसकी आपको भविष्य में भारी कीमत चुकानी पड़े। सरल शब्दों में कहे तो धर्म ही इंसान को गलत मार्ग पर चलने से रोकता है और इंसान के अच्छे कर्म उसे मोक्ष प्राप्त करने में उसकी मदद करते हैं। इसलिए धर्म और कर्म का रिश्ता वैसा ही है जैसा शरीर और आत्मा का। तो उसको धर्म को अच्छे से समझे और फिर अपना कम करे। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको आज की यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में लिखिए जय श्री कृष्ण को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।